बीजेपी ने एक बार फिर सबको चौंकाते हुए मध्य प्रदेश में सारे कयासों को धता बताते हुए यहां पर मोहन यादव को नया मुख्यमंत्री यहां पर नियुक्त कर दिया है, जो कि महाकाल की धरती उज्जैन से साउथ के उनके दक्षिण से विधायक चुन के आते हैं। काफी पढ़े लेकिन उनके पूरा नाम डॉक्टर mohan yadav यहां पर जो बताया जा रहा है, उनके तमाम जो, क्यों आखिरकार इतने सारे वरिष्ठ लीडरों के बीच में जहां पर Shivraj Singh Chauhan के पूरे पूरे चांसेस थे, जब तक विधायक दल की बैठक भोपाल पे हो रही थी तब तक ये कयास लगाए जाते कि शिवराज के नाम पर मोहर लगभग फाइनल हो चुकी है, लेकिन एंड टाइम पर सीएम मनोहर लाल खट्टर का संबोधन होता है और वो कहते हैं, अंदर खबर आती है कि लोगों की भूमिकाएं लगातार पार्टी में जिम्मेदारियां बदलती रहती हैं और इसके कुछ मिनटों के बाद में मोहन यादव का नाम निकल के साथ सामने आ जाता है। मेरे साथ में नवभारत टाइम्स ऑनलाइन के संपादक अखिलेश श्रीवास्तव जी हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे आखिरकार मोदी के मन में मोहन कैसे, किसी ने ये कयास नहीं, कहीं कुछ नाम नहीं मीडिया में, हालांकि बीजेपी को हम इसीलिए जानते हैं अक्सर शॉकिंग फैसले, लेकिन क्या सबसे बड़े रीजन आपको लग रहे हैं जो इनको मुख्यमंत्री बनाया गया है?
बिल्कुल विनीत, जैसा कि हमें पता है कि मोदी हमेशा से सीएम के सिलेक्शन में सभी को चौंकाते रहे हैं और ये पूरा डिसीजन आपको पता है कि मोदी ही लेते हैं। सब लोगों का पूरा वो सुनते हैं, पूरा एक, पूरा एक फीडबैक लेते हैं प्रदेश स्तर पे और फिर उसको कंपाइल करके वो डिसीजन जो फाइनल होता है वो मोदी का होता है। इस मामले में जो आज ये जो सिलेक्शन हुआ है मोहन यादव का, किसी ने भी नहीं सोचा था कि ये मोहन यादव एक ऐसा चेहरा था कि कोई नहीं जानता था, इवन मध्य प्रदेश के लोग भी उतने उनके नाम से परिचित नहीं थे और अचानक ये नाम आने के बाद सबको एक आश्चर्य हुआ कि मोहन यादव आखिर हैं कौन। और मोहन यादव के बारे में फिर पता हुआ, क्योंकि जितने लोग रेस में थे, सीएम की रेस में थे, वो बड़े दिग्गज नाम थे, चाहे कैलाश विजयवर्गीय हों, चाहे नरेंद्र सिंह तोमर हों, Shivraj Singh Chauhan खुद भी एक बड़े दावेदारी के तौर पर पेश कर रहे थे, क्योंकि जो महिलाओं के वोट हैं वो बम्पर वोट महिलाओं को लाडली बहना योजना के तौर पर मिले हैं। तो ये सारे जो नाम चल रहे थे, इस बीच में अगर और दूसरे कुछ नाम थे तो उनकी भी चर्चा, जैसे राजेंद्र शुक्ल हैं और बाकी लोग हैं, उनकी भी चर्चा थी, लेकिन मोहन यादव का अचानक नाम आना बीजेपी ने एक बार फिर सरप्राइज कर दिया है।
बीजेपी ने एक बार फिर सरप्राइज कर दिया है। तो क्या यहां पर बीजेपी का क्या इसमें 2024 के लोकसभा चुनाव में अब ज्यादा वक्त नहीं बचा है, यहां बचा। Shivraj Singh Chauhan लगातार जिस समय ये बम्पर जीत यहां पर मिली थी मध्य प्रदेश में, उसके बाद वो लोकसभा की तैयारी में जुट गए थे, तमाम इमोशनल वीडियोस भी हमारे सामने आ रहे थे, लेकिन क्या कारण है मोना mohan yadav कहां पर भारी पड़ गए?
देखिए, बीजेपी बहुत सोच समझ कर एक चाल चलती है और पूरे चुनावी मोड में हमेशा रहती है, ये हमें पहले भी पता है। और इस बहाने, mohan yadav के बहाने 2024 पे नज़र है। तो आपको देखना होगा कि चार पांच ऐसे बिंदु हैं जिनको ये सोचकर mohan yadav को चुना गया है, जिसमें सबसे बड़ी एक बात है कि उनका जो बैकग्राउंड अगर देखा जाए तो बैकग्राउंड उनका संघ का है और एबीवीपी का है। ये दोनों उनके पक्ष में चीज़ें गई कि उनका एक वो पार्टी के एक समर्पित कार्यकर्ता और कैडर से आते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि एक संघ के, बीजेपी के, आरएसएस के एक समर्पित कार्यकर्ता हैं। नंबर दो कि अब बीजेपी देख रही है कि एक जनरेशनल चेंज जो है उसको बीजेपी मध्य प्रदेश में चाहती थी, क्योंकि आरएसएस का बीजे आरएसएस का जो मध्य प्रदेश है वो आरएसएस का बहुत पुराना गढ़ है। कुशाभाऊ ठाकरे के ज़माने से आप देखेंगे कि जो आरएसएस की जड़ें हैं वो मध्य प्रदेश से ही जमी हैं। तो मध्य प्रदेश और गुजरात ये दोनों आरएसएस के एक मजबूत गढ़ हैं और बीजेपी चाहती है, आरएसएस चाहता है कि इधर पर अपने कैडर को और मजबूत किया जाए। तो नंबर दो जो चीज़ें हैं कि एक जनरेशनल चेंज जो है उसमें ये मोहन बिल्कुल फिट बैठते हैं, क्योंकि ये युवा हैं, सत्तावन साल के हैं अभी, और ये एक लंबी पारी खेल सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये ओबीसी से हैं, चूँकि Shivraj Singh Chauhan ओबीसी से आते हैं तो ओबीसी से ओबीसी को रिप्लेस करना था ताकि पिछड़े वर्ग में एक ये संदेश ना जाए, क्योंकि एक बड़ा वोट बैंक था और Shivraj Singh Chauhan के नाम पे और करीब इससे पहले उमा भारती, बाबूलाल गौर, बाबूलाल गौर भी यादव जाति से आते थे, तो इन बीस साल तक बीजेपी ने राज किया है, इसलिए ओबीसी से ओबीसी को रिप्लेस करना था, इसलिए mohan yadav उसमें भी फिट बैठते थे जाति वोट बैंक में। और चौथी सबसे बड़ी बात यह है कि 2024 पर नज़र, मोदी जहां भी सीएम को अगर चुन रहे हैं या उसको बैठा रहे हैं तो उसके पीछे ये देखा जा रहा है कि दो दो हज़ार चौबीस में रिकॉर्ड सीटें आए, खासकर उत्तर के राज्यों से जो सीटें हैं वो उनतीस की उनतीस, मध्य प्रदेश में उनतीस लोकसभा की सीटें हैं और अभी अट्ठाईस सीटों पर बीजेपी का कब्जा है। तो बीजेपी चाहती है कि बीजेपी सारी की सारी उनतीस सीटें जीत के आए, केवल एक छिंदवाड़ा को छोड़ दें, कमलनाथ की सीट को छोड़ दें, तो अट्ठाईस सीटें अभी बीजेपी के पास हैं। और जैसे शिवराज ने अभी कुछ दिन पहले कहा था, उन्होंने छिंदवाड़ा जाके कहा था कि वो मिशन उनतीस में जुट गए हैं, मतलब दो हज़ार चौबीस में वो पूरी की पूरी उनतीस सीटें लाने का वादा एक तरह से कर रहे थे और अपनी दावेदारी को मजबूत कर रहे थे, लेकिन उनकी दावेदारी को दरकिनार करते हुए mohan yadav को चुना गया। और इसके पीछे सबसे बड़ी बड़ी रणनीति खासकर यादव को चुनना, जो इनका सरनेम है वो भी एक महत्वपूर्ण जाति का एक इंगित करता है, क्योंकि मध्य प्रदेश में उतना महत्वपूर्ण वोट बैंक नहीं है यादव का, लेकिन अगर देखेंगे कि आप पड़ोसी राज्य हैं जो उत्तर प्रदेश है और बिहार, तो दोनों को मिला के उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा की सीटें और बिहार में 40 लोकसभा की सीटें, मतलब दोनों को मिला के 120 सीटों पर नज़र यादव के बहाने, mohan yadav के बहाने इन पर निशाना साधा गया है, ताकि इन दो बड़े राज्यों में, और दूसरी तरफ अखिलेश यादव को भी एक संदेश दिया गया है mohan yadav को बना के कि हम यूपी को, यादव जाति को उतनी ही तवज्जो देते हैं और उनको प्रतिनिधित्व देते हैं। तीसरा यह है कि जो ओबीसी जनगणना का जिसकी जितनी जनसंख्या उतनी उसकी भागीदारी का जो नारा ये लोग दे रहे थे, उसको फेल करने के लिए भी एक संदेश दिया गया है कि हम बिना उसके भी बराबर हर जात को, हर वर्ग को और मेरिट के आधार पर हम प्रतिनिधित्व देते हैं, इसलिए ये भी संदेश दिया गया है। इस बात को समझना भी बहुत ज़रूरी है।
बहुत जरूरी है। और इसके साथ साथ मेरा सवाल ये भी है कि क्या Shivraj Singh Chauhan का अब भविष्य क्या होगा? क्या लोकसभा में उनको वहां पर मौका मिलेगा? क्योंकि पहले सुनने में आ रहा था कि हो सकता है कि स्पीकर बनाया जा सकता है, लेकिन नरेंद्र सिंह तोमर को वहां पर स्पीकर बना दिया गया। तो अब शिवराज को पार्टी क्या जिम्मेदारी दे सकती है?
Shivraj Singh Chauhan की भूमिका को बिल्कुल बीजेपी दरकिनार नहीं कर सकती, क्योंकि एक वो बहुत बड़े चेहरे हैं, अभी भी बहुत बड़ा उनका नाम है, बहुत बड़े चेहरे हैं और एक बहुत बड़ा वोट बैंक उनसे जुड़ा है, खासकर महिलाओं का वोट बैंक बहुत जुड़ा है। इसलिए मध्य प्रदेश में खासकर पूरी की पूरी उनतीस सीटें जीतने के लिए शिवराज की भूमिका महत्वपूर्ण होगी। इसलिए शिवराज के लिए जरूर न, कोई ना कोई भूमिका केंद्र स्तर पर मोदी जी ने जरूर सोच के रखी होगी। आप ये देखेंगे कि या तो नरेंद्र सिंह तोमर को चूंकि स्पीकर बना दिया गया है, तो केंद्रीय कृषि मंत्री की जो एक सीट है केंद्रीय मंत्रालय में, वो भी खाली हुई है कैबिनेट में, केंद्रीय कैबिनेट में, तो Shivraj Singh Chauhan को दिल्ली भेजा जा सकता है और उन्हें कृषि मंत्री बनाया जा सकता है, क्योंकि Shivraj Singh Chauhan किसान, उनका बैकग्राउंड भी किसानी, खेती किसानी का है और बड़े अच्छे किसान भी रहे हैं और उनको काफ़ी अच्छा अनुभव है, इसलिए किसानों के हित में उनका लाभ मोदी सरकार ले सकती है। तो एक भूमिका ये भी हो सकती है। दूसरा, या तो संगठन में कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, संगठन में उनको बड़ा पद दिया जा सकता है और किसी खास बड़े राज्य की जहां ऐसी भूमिका हो सकती है रणनीति बनाने में, जहां टफ बहुत फाइट हो, जैसे पश्चिम बंगाल में कैलाश विजयवर्गीय को भेजा भेजा गया था, इसी तरह की कोई भूमिका शिवराज के लिए भी कोई, कोई चुनौतीपूर्ण भूमिका सोची जा सकती है।
सोची जा सकती है। और ये महत्वपूर्ण बातें, चूंकि mohan yadav को नाम नहीं सुना था कहीं, लेकिन अब सबसे ज्यादा लोग इंटरनेट पर सर्च कर रहे हैं आखिरकार mohan yadav के साथ में वो कौन सी चीजें जुड़ी थी जो पीएम मोदी तक उनको नाम उनका वेरीफाई किया गया। क्योंकि आप जानते ये चाहे कोई भी इलेक्शन हो, किसी भी तरह का आला कमान फैसला लेता है, और सीएम का चुनाव जिस तरह हुआ किसी को नहीं पता था और मोहन खुद, मोहन यादव के परिवार वालों से जब मीडिया वाले मुखातिब हुए तो उन्होंने कहा कि हमको कहीं से भी यकीन नहीं था, ना कोई सूचना मिली थी। आज वो विधायक दल की बैठक में जब गए थे तब हम लोग मतलब हमें उम्मीद थी, लेकिन किसी तरह की कोई खबर नहीं, कुछ नहीं। मतलब बीजेपी के पूरा आज जो ये कार्यक्रम चला इतने दिन से सिर्फ कयासबाजी में दर्जनों नाम गिना दिए गए, लेकिन उन सभी नामों में मोहन यादव का कहीं जिक्र नहीं हुआ। अखिलेश जी ने अभी आपको बताया कि वो क्या फैक्टर रहे जो आज एक्स फैक्टर साबित हो गए और आज जो है शिवराज के ऊपर मोहन यादव का नाम आके मुख्यमंत्री को, मध्य प्रदेश को एक मोहन यादव के रूप में नया मुख्यमंत्री यहां पर मिलता हुआ नजर आया।